हाथरस मामले में योगी सरकार की तरफ से गठित SIT ने अपनी जांच पूरी कर ली है समाचार एजेंसी एनाई की ख़वर के मुताविक अब जल्दी टीम की तरफ से जांच रिपोर्ट सरकार को सौपी जाएगी तीन सदस्यों वाली SIT ने एक अक्टोवर को मामले की जांच शुरू की थी और पहले इसे 7 अक्टोवर को अपनी रिपोर्ट देनी थी लेन बाद में इसे जांच के लिए 10 और दिन की मोहलत दी गई जिसके बाद अब टीम राज्य सरकार को अपनी रिपोर्ट सौपे गी अपनी तस्दीक के दोरान टीम ने कई दिन गाउं में गुजारे और पीडित परिजनों अधिकारियों के बयान दर्च करने के अलावा उसने घटना अस्थल और शमसान का भी दोरा किया